नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, काफ़ी संवेदनशील इशू है कि मणिपुर के अंदर विद्रोह हो रहा है तो उसके रीज़न क्या है, क्यों अभी तक ये थम नहीं पा रहा है, सरकार क्या-क्या कार्रवाई कर रही है, इन जो ये ग्रुप हैं, विद्रोही जो ग्रुप है, इनके साथ बातचीत कर रही है या फिर इनके खिलाफ कोई एक्शन लिया जा रहा है, भारत सरकार का क्या स्टैंड है, तो ये चीज़ें हम जो हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ हम यहाँ पर AFSPA इसके बारे में भी हम थोड़ी बहुत बातों को मतलब करेंगे इस वीडियो के अंदर। और केवल मणिपुर ही नहीं, मणिपुर के अलावा जितने भी अपने नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट हो गए, जैसे असम, अरुणाचल प्रदेश, nagaland, मिजोरम, मेघालय, ये जितने भी अपने जो स्टेट हो जाते हैं नॉर्थ ईस्ट के, कहीं ना कहीं यहाँ पर विद्रोह चल रहा है। कोई अपने लिए एक अलग देश की मांग कर रहा है, कोई अपने लिए अलग स्टेट की मांग कर रहा है, कोई अलग अपने लिए ऑटोनॉमिक काउंसिल की मांग कर रहा है। तो ये सारी बातें जो है हम इस वीडियो में एक एक करके डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप लोगों को एक बार बैकग्राउंड बता दिया जाएगा कि भाई ये विद्रोह क्यों हो रहे हैं, फिर हम मणिपुर को एक बार अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने घोषणा की है कि मणिपुर के अंदर जो ये उग्रवादी जो ग्रुप है, जो insurgency ग्रुप है, इनके साथ बातचीत की जाए ताकि मणिपुर के अंदर शांति लाई जा सके। तो अब यहाँ पर जो है केवल पहली बार ही नहीं गवर्नमेंट जो है इनके साथ बातचीत करने को आई है, बहुत बार गवर्नमेंट ने बहुत बार टेबल पर लाकर जो उग्रवादी समूह है इनको या insurgency ग्रुप है इनको टेबल पर लाकर बातचीत की है। और बहुत सारे जो ग्रुप है उन्होंने हथियार डाले भी हैं, उन्होंने शांति समझौता पर हस्ताक्षर भी किए हैं। तो ये सब चीज़ें जो है वो भारत सरकार बहुत टाइम से करती आ भी रही है और अभी भी कर भी रही है। लेकिन अब एक सवाल उठता है कि इतने टाइम से हम करते आ रहे हैं या फिर भारत सरकार करती आ रही है, तो क्या ये ग्रुप अभी तक खत्म नहीं हुए क्या? इतनी बार हम देखते हैं कि भाई भारत सरकार ने आज इस ग्रुप के साथ वार्तालाप की है, इन्होंने कहा है कि हम अब आगे से कोई भी किसी भी गलत एक्टिविटी में नहीं होंगे, हम लोगों को नहीं मारेंगे, ना ही किडनैप करेंगे, हम शांति से रहने देंगे यहाँ पर लोगों को। बावजूद इसके भी ये थम क्यों नहीं रहा है, कितने ग्रुप हैं? तो ये सारी चीज़ों को हम एक बार मतलब पेशेंस बनाए रखिए, सारी चीज़ों को हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। थोड़ा बहुत हम इंट्रोडक्शन की बात कर लेते हैं कि हमारे सामने ये जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट देखते हैं ना, कौन कौन से हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, nagaland, त्रिपुरा, सिक्किम, ये जुड़े हुए कैसे हैं? ये जुड़े हुए हैं एक 21 किलोमीटर की एक चौड़ी सिलीगुर, सिलीगुड़ी कॉरिडोर कहते हैं, जिसको चिकन नेक, दूसरे नाम से चिकन नेक से भी पुकारा जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे ना, ये देखिए, ये रहा, ये जो है सिर्फ और सिर्फ 21 किलोमीटर चौड़ा ही एक एरिया है, यहाँ पर ज्यादा बड़ा एरिया नहीं है। और इसको लेकर हमेशा चीन ने टारगेट ही किया है। वो बांग्लादेश के अंदर यहाँ पर स्ट्रेटेजिकल लोकेशन पाना चाहता है, उधर नेपाल में पाना चाहता है। डोकलाम जो इशू हुआ था वो इसी करके तो हुआ था कि भाई यहाँ पर कैसे ना कैसे भारत का ये जो हिस्सा है इसको काट कर अलग कर दिया जाए। तो ये चीन की हमेशा नीति रही है और ये काफी ज्यादा एक इंपॉर्टेंट सेंसिटिव इशू बना रहता है हमारे देश के लिए। तो यहाँ पर बात करें जो अपने भी नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट हो गए, यहाँ पर जो ऊपर की साइड हो गया <clears throat> जो चीन हो गया, भूटान, म्यांमार, बांग्लादेश, ये जो देश हैं वो अपने नॉर्थ ईस्ट के साथ जो सीमा साझा करते करते हैं। हमारे देश का लगभग 7.6% यानी लैंड जो है वो यहाँ पर हो गया। क्लियर। पॉपुलेशन जो है वो 3.6% है इंडिया की पॉपुलेशन, यानी 4 करोड़ के लगभग यहाँ पर पॉपुलेशन आपको मिलेगी। साथ ही साथ यहाँ पर वेराइटी मतलब डाइवर्सिटी देखिए, 475 टाइप की तो आपको यहाँ पर ग्रुप्स मिलेंगे, एथनिक ग्रुप मतलब कि यहाँ पर जातीय ग्रुप मिलेंगे यहाँ पर 475 टाइप के। साथ साथ 400 टाइप्स की लैंग्वेज यहाँ पर बोली जाती है, अलग अलग तरीके से बोली जाती है। तो इतना डाइवर्सिटी है यहाँ पर हमारे देश में और बहुत सुंदर इलाका है ये। कभी आपने देखा हो या नहीं देखा हो, देखने का मौका मिले तो जाइएगा जरूर, बहुत ज़्यादा सुंदर है ये। और ये जो insurgency ग्रुप है इनके कारण क्या है कि कहीं ना कहीं जो टूरिज्म है यहाँ पर प्रभावित हो रहा है। इतनी सुंदर सुंदर चीज़ें हैं जिनके देख मतलब कहीं ना कहीं डर बना रहता है कि यहाँ पर insurgency ग्रुप है, ये जो उग्रवाद जो, जो ग्रुप है ये कहीं ना कहीं यहाँ पर परेशानी क्रिएट कर देंगे, जिसके चलते यहाँ पर टूरिज्म को कम ही बढ़ावा मिल पा रहा है। शिक्षा यहाँ पर पहुँच नहीं पा रही है सही ढंग से, तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो रही हैं। तो इसको कर इसके चलते जो है भारत सरकार काफ़ी सारे कदम उठा भी रही है। तो थोड़ा बहुत हम nagaland अलग अलग जो जितने भी अपने ये जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट हैं यहाँ पर क्या क्या प्रॉब्लम चल रही है तो एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं। मणिपुर का हम अलग से स्पेशली डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में। तो देखिए nagaland जो था, अभी ये जो nagaland हो गया या फिर ये मणिपुर हो गया, ये एक्चुअल में सारा का सारा असम का ही हिस्सा हुआ करता था। पहले एक असम पूरा हुआ करता था, असम प्रोविंस, फिर बाद में धीरे धीरे टाइम टू टाइम इन राज्यों को अलग किया, मतलब कि इन क्षेत्र को अलग किया गया, फिर राज्यों का इनका दर्जा दिया गया। तो देखिए ये पहले असम का हिस्सा हुआ करता था, ठीक है। बा, बाद में यहाँ पर मिलिटेंसी या फिर कहें उग्रवाद कब भड़का, यहाँ पर इनके अंदर डिमांड आने लगी कि हमें एक अलग से ऑटोनॉमी चाहिए कि भाई हम अपना क्षेत्र अपने हिसाब से चलाना चाहते हैं। और इसको हेड करने वाले थे ए जेड पीजो, जिनके पास एक जो ग्रुप था ये एन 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 सी यानी नागा नेशनल काउंसिल, ये इस ग्रुप के हेड हुआ करते थे। और ये जो थे ए जेड पीजो, इन्होंने क्या किया, इन्होंने डिक्लेयर कर दिया इंडिपेंडेंस को अपने लिए या फिर अपने क्षेत्र के लिए 1951 के अंदर अपने आप को इंडिपेंडेंस घोषित कर दिया था। फिर यहाँ पर जो था एनएनसी जो थी वो दो हिस्सों में टूट गई। एनएनसी दो हिस्सों में टूटी, एक national socialist council of Nagaland NSCN कहा गया। आगे चल के ये एनएससीएन जो है ये फिर दो हिस्सों में टूट जाती है, एक एनएससीएन आईएम और एक एनएससीएन के। अब आप सोचेंगे सर हमें क्यों पढ़ा रहे हो, क्या आज की डेट में या फिर क्या मणिपुर में ये काम आने वाली है क्या? अरे बेशक काम आने वाली है। ये एनएससी के कारण भी प्रॉब्लम हो रही है मणिपुर के अंदर, अभी उसी बात को मैं अभी समझाऊंगा कैसे हो रही है। तो ये एनएससीएन कहाँ से थी, nagaland से थी, ये चीज़ ध्यान रखनी है। क्लियर हुआ? अब आगे चलते हैं, nagaland का हमने जान लिया। अब बात कर ले मिजोरम की, तो मिजोरम भी जो था वो <clears throat> किसका था? असम का हिस्सा था। इसको स्टेटहुड का या फिर राज्य का दर्जा दिया गया था 1987 के अंदर। यहाँ पर जो था मिलिटेंसी का या फिर कहें यहाँ पर उग्रवाद तब भड़का जहाँ पर यहाँ पर जो था एक अकाल पड़ा था, मुंतम आया, अकाल पड़ा था। उसके चलते यहाँ के लोगों को लगा कि यार जो गवर्नमेंट है, जो Centre Government है, वो हमारी तरफ ध्यान नहीं दे रही है, हमारी तरफ भेदभाव हो रहा है, जिसके चलते यहाँ पर जो है उग्रवाद बढ़ने लगा। तो इसको लेकर मिजो नेशनल फ्रंट MNF जो था ये यहाँ पर निकल कर आए। इनके जो एक नेता थे लाल डेंगा, ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर रहे यहाँ पर और इन्होंने अपने लिए एक इंडिपेंडेंस घोषित कर दी थी 1966 के अंदर। तो देख रहे हो धीरे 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 यहाँ पर कैसे जो लोग हैं या फिर जैसे ग्रुप हैं वो बढ़ते आ रहे थे, अपने लिए अलग देश की या अलग स्टेट की मांग करते आ रहे थे। अब त्रिपुरा की बात करें, देखिए त्रिपुरा जो था यहाँ पर जब बांग्लादेश, यहाँ पर देखेंगे ना आप ऊपर की तरफ बांग्लादेश, नीचे की तरफ बांग्लादेश, अंदर की इधर इस साइड बांग्लादेश, सिर्फ और सिर्फ एक साइड जो है वो भारत के साथ कनेक्ट है। बहुत स्ट्रेटेजिकल लोकेशन है ये हमारे देश की। तो यहाँ पर जो था ब्रिटिश रूल, जब शासन हुआ करता था ब्रिटिश का, तो ईस्ट बंगाल यानी बांग्लादेश हो गया ना, तो बांग्लादेश से जो थे हिंदू थे यहाँ पर आना स्टार्ट हुए। और जब यहाँ पर हिंदू आना स्टार्ट हुए इस क्षेत्र के अंदर, तो यहाँ के लोगों को लगने लगा कि यार हमें एक माइनॉरिटी का स्टेटस मिल जाएगा और हमारी जो ट्राइबल जो जाति है वो कहीं ना कहीं खतरे में आ जाएगी, हमारा कल्चर खतरे में आ जाएगा। तो ये जो डर था यहाँ पर पनपने लगा, जिसके चलते यहाँ के लोगों ने कहा कि भैया हमें ना अलग चाहिए, एक अलग राज्य चाहिए। इन जो ये जो हिंदूज आए हैं या फिर जो अलग कम्युनिटी के जो लोग आए हैं इनको अलग करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बंगाली पॉपुलेशन को आप अलग करिए, हमारी पॉपुलेशन को अलग करिए, जिसको चलते यहाँ पर मिलिटेंट ग्रुप भी जो है वो बनने लगे थे अपने लोगों के लिए, अपनी जाति को सुरक्षित करने के लिए, अपने कल्चर को बचाने के लिए। तो आप देख रहे हो धीरे धीरे कैसे जो चीज़ें, देखिए छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो बहुत बड़ी बनती गई हैं टाइम टू टाइम। तो त्रिपुरा का हो गया। असम के अंदर देखिए, असम में बात शुरू होती है 1971 से। देखिए 1971 में जो था आपको पता है कि ये जो ईस्ट पाकिस्तान था इसको बांग्लादेश, मतलब ये बांग्लादेश बन गया था <clears throat> सॉरी, जो बांग्लादेश बन गया था। बांग्लादेश बनने के बाद क्या था कि जब बांग्ला जब यहाँ पर हमारे देश ने या फिर कहें कि पाकिस्तान इसके ऊपर कब्जा करने की या फिर यहाँ पर अटैक करने के लिए आ रहा था, भारत ने यहाँ पर मदद की थी, तो बहुत सारे जो लोग हैं वो यहाँ से निकल निकल कर क्या थे, असम की तरफ गए थे। तो भाई असम क्या था ना, एनआरसी लेकर आओ यहाँ पर, यह काफ़ी ज़्यादा विवाद में रहा था सीएए और एनआरसी लेकर यहाँ पर। तो एनआरसी स्पेशल असम के लिए ही तो आई हुई है, ये देखने के लिए क्या ये असम के हैं या नहीं है, नहीं है तो यहाँ से निकाला जाएगा। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर की जा रही हैं। तो असम में जो था 1971 के बाद जो चीज़ें थे बिगड़ने लगी, क्योंकि यहाँ पर जो थे बहुत सारे जो यहाँ पर जो बांग्लादेशी जो लोग थे वो यहाँ पर आके रहने लगे थे। तो इसके चलते क्या था, यहाँ पर एक मिलिटेंट ग्रुप जो था या फिर आउटफिट जो था United Liberation Front of Assam, ये बन के आया 1971 में, 1979 के अंदर ये बन के आया। इसके अलावा और भी ग्रुप निकल कर आए, जैसे बोडो लिबरेशन टाइगर हो गया, National Democratic Front of Bodoland हो गया, United People United Peoples Democratic Solidarity ये हो गया, तो UPDS।
तो काफ़ी सारे ग्रुप भी बनकर आए अपने कल्चर को बचाने के लिए, अपने आप को माइनॉरिटी का स्टेटस ना दिलवाने के लिए, तो अपना क्षेत्र बचाने के लिए, तो काफ़ी सारे ग्रुप भी बन के आ रहे थे यहाँ पर। फिर मणिपुर, तो अब आपके आज हम मणिपुर के बारे में ही जानेंगे, लेकिन थोड़ा बहुत हम यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए ये असम का ही हिस्सा था। यहाँ पर जो था इनका ये कहना था कि हमें ज़बरदस्ती आपने मिला लिया है, फोर्सफुल आपने मर्ज किया है हमें इंडिया के अंदर, हमें स्टेटस आपने जल्दी से नहीं दिया स्टेटहुड का, जिसके चलते यहाँ पर था United National United National Liberation Front का निर्माण हुआ 1964 के अंदर यहाँ पर, क्लियर। लेकिन देखिए मणिपुर का जो था हमने स्टेटहुड का दर्जा 1972 में दिया था, लगभग तेईस साल बाद जब ये जब ये इस राज्य को या फिर इस क्षेत्र को जब भारत में मिलाया गया था, तो इस बीच जो थे काफी सारे जो इंसर्जेंट ग्रुप थे वो निकलकर सामने आ रहे थे। अब बात करें मेघालय की, देखिए मेघालय में देखिए आपके सामने गारो खासी जयंती हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर इन जातियों को एक यूनिक स्पेशल राइट्स मांगे गए थे कि हमें एक कुछ स्पेशल हेल्प चाहिए या स्पेशल राइट्स चाहिए हमें, जिसके चलते यहाँ पर जो था एक ऑटोनॉमी की मांग उठने लगी थी। और यहाँ पर काफ़ी सारे ग्रुप यहाँ पर भी बन के आए थे, जैसे गारो नेशनल लिबरेशन आर्मी हो गई, यहाँ पर जी एन एल ए ये निकल कर आया, एक एच एन एल सी ये निकल कर आए अपने ही ट्राइबल लोगों के लिए। तो देखिए अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग अपनी ट्राइब्स को बचाने के लिए बहुत सारे ग्रुप्स बन भी रहे थे धीरे धीरे। अब बात करें अरुणाचल प्रदेश में, देखिए अरुणाचल प्रदेश में कहीं ना कहीं शांति बनी रह रही थी, लेकिन अरुणाचल प्रदेश में शांति एक तरीके से खराब होने लगती है इस म्यांमार की वजह से, ठीक है। म्यांमार के देश के साथ ये सीमा साझा करता है, जिसके चलते क्या है कि यहाँ पर कहीं ना कहीं एक उग्रवाद भड़कने लगा था, उग्रवाद आने लगा था। यहाँ पर nagaland से भी जो था अरुणाचल प्रदेश में जो शांति थी वो भंग होने लगी थी। अब एक जो ग्रुप है जो उभर के आ रहा है अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल ड्रैगन फोर्स, जिसने अपना नाम बदलकर ईस्ट इंडिया लिबरेशन फ्रंट कर दिया है, दो हज़ार एक में नाम बदल दिया था। तो कहीं ना कहीं अब ये जो एक ग्रुप है वो यहाँ पर इंसर्जेंट ग्रुप के रूप में बाहर आ रहा है, कहीं ना कहीं ये उग्रवाद के रूप में बाहर आ रहा है। तो यहाँ पर ये हो गया अरुणाचल प्रदेश के बारे में। अब बात कर लेते हैं मणिपुर के बारे में। देखिए अब हमने जितनी भी चीज़ें देख ली है, कहीं ना कहीं कोई ग्रुप बन के आ रहा था अपनी जाति को बचाने के लिए, अपने कल्चर को बचाने के लिए या अपने स्टेट को, कहीं ना कहीं उन्हें एक खतरा होता था कि अगर बाहर से कोई लोग आ जाएंगे तो हमें अनएम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगा, हम इनसे क्या कहते हैं कि माइनॉरिटी का स्टेटस आ जाएगा, यहाँ पर ये लोग जो हैं वो ज़्यादा हो जाएंगे, हमारी संस्कृति को खतरा आ जाएगा। तो ये जो चीज़ें थी वो काफ़ी ज़्यादा धीरे धीरे मतलब बढ़ रही थी और काफ़ी ज़्यादा अब बढ़ भी चुकी हैं, जिसके चलते भारत सरकार कोशिश भी कर रही है यहाँ पर जो इंसर्जेंट ग्रुप है इनसे बातचीत करने की। तो अब बात करें मणिपुर में, देखिए मणिपुर में जो विद्रोह का उदय था 1964 के अंदर, 1964 के अंदर United National United National Liberation Front जो हमने अभी देखा है ना, उसके गठन के साथ हुआ था, जो आज की डेट में काफ़ी ज़्यादा एक कह सकते हैं कि खतरनाक उग्रवादी संगठनों में से एक है यहाँ पर। इसके अलावा मणिपुर में जो ये रीज़न क्या है कि ये insurgency जो थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी। एक तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि मणिपुर ने कहा कि हमें ना आपने ज़बरदस्ती इस मतलब कि मर्ज किया है, हमारी कोई इच्छा नहीं थी, आपने ज़बरदस्ती जो है वो विलय कर लिया भारत के अंदर। तो मणिपुर में मणिपुर में अलगाववाद विद्रोह का उदय मुख्य रूप से मणिपुर को भारत के संग, भारत संघ में जबरदस्ती शामिल को लेकर यहाँ पर असंतोष और बाद में इसे पूर्ण राज्य का जो दर्जा देने में जो देरी की गई वो बताया गया है। फिर मणिपुर में तत्कालीन जो थी साम्राज्य का विलय जो कब हुआ था, 1949 में मतलब किया गया था। तो वहां पर जो थे भारत ने इसको आप देखिए कब दिया गया स्टेटस इसको राज्य का, 1972 में। तो यहाँ पर इस डेट से लेकर इस डेट तक तो कितने सारे जो लोग थे या फिर उन्होंने अपने अपने ग्रुप बनाए क्योंकि वो नाराज थे, हमें ज़बरदस्ती लागू मतलब मिलाया गया, हमसे पूछा भी नहीं गया, अब अब जो हम एक अलग राज्य की मांग कर रहे थे वो भी नहीं दी गई। तो तेईस साल तक इन्होंने कितनी ज़्यादा वो की होगी, देखा जाए तो इन्होंने बहुत ज़्यादा, देखिए एक स्टेट बनाने के लिए मैंने आप लोगों को एक पॉलिटिकल लेक्चर करवाया था, उस पॉलिटिकल लेक्चर में आपको याद हो, अगर आपने देखी हो तो जाकर देखिएगा, मैंने आप लोगों को बताया था कि जब रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट किया जा रहा था हमारे देश के अंदर, फजल अली जो आयोग बनाया गया था या उससे पहले एस के धर एक समिति बनाई गई थी जहां पर कहा गया था कि भाषा के आधार पर राज्यों का गठन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। फिर जेवीपी कमेटी आई थी, तो जेवीपी कमेटी, एस के धर कमेटी होगी, तो इन्होंने साफ मना कर दिया था कि भाषा के आधार पर हम राज्यों का गठन नहीं कर सकते, प्रशासनिक सुविधा के अकॉर्डिंग जो है वो राज्यों का गठन किया जाना चाहिए। लेकिन उस वक्त 1953 के अंदर आपको बात है कि क्या था कि पहला स्टेट बना था आंध्र प्रदेश जो था वो भाषा के आधार पर। श्री रामुलु, पोटी श्री रामुलु जी थी, उनकी डेथ हो गई थी, अट्ठावन दिन का उन्होंने अनशन किया था, तो वहां पर जो स्ट्राइक के कारण उनकी डेथ हो गई। तो, तो बहुत एक लंबा एक लड़ाई चलती है किसी को भी राज्य का दर्जा चलाने के दिलाने के लिए। तो यहाँ पर मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इनके राइट कोई सही थे, इन्होंने इतने गलत गलत काम किए, मैं ये बात नहीं कह रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि टाइम देखिए कितना लगा है और इस टाइम में कितने सारे जो लोग हैं या फिर कहीं कितने सारे ग्रुप उभर के आए होंगे, इन्होंने कितनी ज़्यादा एक तरीके से आ, दंगे फसाद किए होंगे, तब जाके इसको स्टेट का दर्जा दिया गया है। फिर यहाँ पर उग्रवाद का उदय क्या था, देखिए बहुत टाइम बीतने के बाद पीपल्स लिबरेशन लिबरेशन आर्मी यानी कहें कि पी एल ए होगी, एक पीपल्स रिवोल्यूशन, ये पीपल लिबरेशन आर्मी आपको पाकिस्तान उसकी चीन की याद दिलाएगी। अभी चीन का भी रोल है इसके अंदर, टेंशन ना लीजिए, चीन का भी रोल आएगा, मैं आपको लोगों को वो भी बताऊंगा। पीपल्स रिवोल्यूशन पार्टी ऑफ कंगलेई कंगलेईपक कंगलेईपक होगी यहाँ पर, यानी फिर इसके बाद होगी कंगलेईपक कम्युनिस्ट पार्टी हो गई, फिर या कंगले यावोल कन्ना लुप ये पार्टी होगी। काफ़ी सारे उग्रवाद संगठन जो थे वो धीरे धीरे बन रहे थे। अब यहाँ पर जो थे ये क्या कर रहे थे कि मणिपुर को एक अलग से ये चाहते थे कि मणिपुर एक अलग आज़ाद हो जाए, एक एक देश का एक ये दर्जा मांग रहे हैं। क्लियर।
अब यहाँ पर इसके अलावा कुछ और चीज़ें थी, जैसे ग्रेटर नागल, नागालिम की मांग का व्यापक प्रभाव। आपको पता है कि मैंने आपको एन एस सी एन अभी पढ़ाया है, I am एक N S C N S M N S C N था या एन सी एस एन था, जो भी था, ये जो था एक के था, ठीक है। यहाँ पर तो ये दो ग्रुप में डिवाइड हुआ था, एन एन सी जो था, एन एन सी जो था वो दो ग्रुप में डिवाइड हुआ था, एन एस सी एन था, एन एस सी एन था, सॉरी याद आया, एन एस सी एन था, फिर ये एन एस सी एन दो ग्रुप में डिवाइड हुआ था, nagaland का था ये। तो nagaland वालों का भी यहाँ पर कहीं ना कहीं प्रभाव बढ़ा है। कैसे, देखिए nagaland में नागा आंदोलन यानी मणिपुर की पहाड़ियों तक फैल गया। ये जो, ये जो लोग हैं या इस ग्रुप के जो लोग हैं वो मणिपुर की पहाड़ियों पर आ गए यहाँ पर। तो यहाँ पर, यहाँ आने के बाद मणिपुर में कहीं ना कहीं इस चीज़ का दबाव बनने लगा कि यार ये तो हमारे क्षेत्र पर खतरा, मतलब कब्जा कर रहे हैं, इससे हमें खतरा हो रहा है। तो यहां पर इस करके भी जो थी उग्रवाद भड़कना स्टार्ट हुआ था। एक वैली हिल्स कॉन्फ्लिक्ट हुआ। वैली हिल्स कॉन्फ्लिक्ट का मतलब जैसे कि देखिए मणिपुर का जो आप स्ट्रक्चर देखें या फिर इसका मैप देखें, आप इसकी भौगोलिक स्थिति देखें तो आपको पता चलेगा कि मणिपुर में लगभग 9 से 10% जो हिस्सा है वो पहाड़ी है। बहुत कम आबादी जो है वो यहाँ पर रहती है पहाड़ी इलाके में, जबकि ज़्यादातर जो आबादी है वो घाटी यानी वैली के अंदर मतलब रहती है। और इम्फाल इम्फाल घाटी में देखिए मेतेई समूह जो है वो एक मेजोरिटी के अंदर है, लेकिन यहीं पर आसपास के क्षेत्र की पहाड़ियों में नागा और कुकी जो है वो ये दो समूह रहते हैं, दो जाति रहती हैं। हुआ क्या था यहाँ पर, 1990 के दशक में नागा और कुकी के बीच में जातीय संघर्ष हुआ। जातीय संघर्ष होने के बाद काफी सारे यहाँ पर क्षेत्रीय या जो थे छोटे-छोटे जो थे ग्रुप बाहर निकल के आने लगे, जैसे कि एक ये जेड यू एफ यानी जेलियांग्रो यूनाइटेड फ्रंट ये निकल के आया, पीपल्स यूनाइटेड लिबरेशन फ्रंट ये निकल कर आया, और भी बहुत सारे संगठन जो थे वो निकल कर आए थे जब जातीय संघर्ष शुरू हुआ। तो काफी एक प्रॉब्लम नहीं है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जिसके करके यहाँ पर insurgency बढ़ती जा रही है। भारत सरकार क्या कर रही है? भारत सरकार ने कुछ कदम उठाए हैं, जैसे कि सैन्य कार्रवाई, अफस्पा लगा डाला। 1980 में क्या हुआ, मणिपुर में इतना ज़्यादा अशांति फैल गई थी तो भारत सरकार ने इसको अशांत क्षेत्र तो घोषित कर दिया, और अशांत क्षेत्र क्षेत्र घोषित करने के बाद यहाँ पर जितनी भी insurgency एक्टिविटी थी उनको दबाने के लिए armed force special power act AFSPA यहाँ पर लगा डाला। अब लगाने के बाद आपको पता है कि आफ्सपा में क्या था, जो भी जो फौज है यहाँ पर क्या था, अधिकार था कि आप मार दीजिए गोली, आपसे कोई पूछेगा नहीं, आप इस हिरासत में लीजिए, आपसे कोई पूछेगा नहीं। तो काफ़ी ज़्यादा विवाद में भी ये रहा है और अभी भी ये लगा हुआ है। ऐसा नहीं कि आप सोचें कि हट गया, आज की डेट में भी ये लगा हुआ है जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ। Operation all clear, operation all clear चलाया गया। देखिए असम राइफल और सेना द्वारा पहाड़ी इलाकों में ऑपरेशन ऑल क्लियर चलाया गया, जिसमें क्या गया, बहुत सारे जो उग्रवादी जो ठिकाने थे उनको खत्म कर दिया गया था, जिससे कुछ जो उग्रवादी जो थे वो छुप के रह छुप गए थे और कुछ जो थे वापस घाटी के अंदर आकर रहने लग गए थे। तो ये चीज़ें की हैं भारत सरकार ने। इसके अलावा मतलब आर्म का यूज़ करते हुए भारत सरकार ने बात भी की है, टेबल पर भी लेकर आए हैं। जैसे 1997 के अंदर एनएससीएन, देखिए एनएससीएन आईएम जो मैंने अभी किया ना nagaland का ही है, इसने क्या किया, भारत सरकार के साथ बात की और युद्ध विराम को समझौता दे दिया। अब ये क्या कह रहे हैं कि nagaland करके एक अलग से एक पूरा ये अपना क्षेत्र बनाना चाहते हैं, जिसके करते ये मणिपुर में जा पहुंचे हैं, ठीक है। तो इन्होंने युद्ध विराम को समझौता दे दिया, युद्ध विराम को समझौता किया यहाँ पर। अब अभी भी आज की, आज की डेट में भी वार्तालाप चलती है शांति को लेकर एनएससीएन के साथ यहाँ भारत सरकार की। फिर दो समूह, अब देखिए दो समूह हो गए ना, एक कुकी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन हो गया, एक यूनाइटेड पीपल्स फ्रंट हो गया। इन दोनों समूह ने 22 अगस्त 2008 को भारत और मणिपुर की सरकार के साथ एक त्रिपक्षीय suspension, suspension of operation SOO समझौता पर हस्ताक्षर कर लिए। यानी एक तरीके से इन्होंने भी कहा कि अब हम जो है वो लड़ाई नहीं करेंगे, आराम से अपनी लाइफ जो है वहां पर बिताना चाहेंगे। साथ साथ और भी काफी सारे छोटे छोटे ग्रुप थे, इन्होंने भी एसओओ के ऊपर समझौते पर हस्ताक्षर कर लिए और यहाँ पर एक तरीके से इनको वापस रिहेबिलिएट यानी पुनर्वास कार्यक्रम यहाँ पर शुरू किया गया। ये तो थे जिन्होंने मतलब कहीं ना कहीं भारत सरकार के साथ हाथ मिलाया, युद्ध युद्ध विराम के मतलब समझौते पर हस्ताक्षर किए। लेकिन बहुत सारे ग्रुप हैं आज की डेट में भी जो यहाँ पर भारत सरकार के साथ बातचीत करने को तैयार नहीं है, जैसे UNLF हो गया, PLA हो गया, KYKL हो गया, और भी जैसे छोटे छोटे ग्रुप हो गए जैसे मैती समूह हो गया। यहाँ पर जो है ये भारत सरकार के साथ बातचीत करने का आज तक रेडी हुए ही नहीं है ये। इसके अलावा मणिपुर में शांति बहाल करने में चुनौतियां देखिए क्या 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 आ रही हैं। अब बात करें देखिए परस्पर विरोध मांगे यानी मैनी कॉन्फ्लिक्ट डिमांड्स। कैसे? अब भारत सरकार जो है, ये भारत सरकार है, ये बात कर रही है किसी आ, मैं कह रहा हूँ कि इस बी ग्रुप से बात कर रही है, यहाँ पर ये बी insurgency ग्रुप हो गया और इधर एक और ग्रुप है, मैं कहता हूँ ये जेड एक और ग्रुप है। तो यहाँ पर भारत सरकार जब इससे बात कर रही है, इस बी ग्रुप से जब बात कर रही है, तो ये इनकी डिमांड हम मानेंगे, कहीं कहीं नहीं कहीं ये डिमांड रखेंगे कि भाई हमारी ये डिमांड मांग लो। तो जब भारत सरकार इनकी डिमांड मांग-, मानेगी तो यहाँ पर ये जो जेड है ये कहेगा कि नहीं भाई ये तो हमारी डिमांड में आती नहीं, आप ये डिमांड नहीं मान सकते। तो कहीं ना कहीं हम किसी एक ग्रुप के साथ समझौता करने जाते हैं तो उससे दूसरा ग्रुप नाराज हो जाता है, वो कहता है भाई मुझे तो ये डिमांड मनवानी ही नहीं थी, आपको ये डिमांड नहीं माननी है। तो ये जो चीज़ है वो काफ़ी ज़्यादा चुनौती आ रही है बातचीत करने के अंदर। दूसरी चुनौती जो है वो प्रॉक्सी ग्रुपिंग कह रही है। प्रॉक्सी ग्रुपिंग का मतलब ये है कि हमने किसी एक ग्रुप के साथ, फॉर एग्जांपल हमने बी ग्रुप के साथ समझौता कर लिया, कहा कि भाई हमने आपकी मांगे मान ली हैं, अब आपको आराम से शांति से जो है यहाँ पर रहना है। ये करेंगे क्या, ये लोग जो है इस ग्रुप को बंद कर देंगे, बंद करने के बाद किसी दूसरे ग्रुप में या तो शामिल हो जाएंगे या फिर अपने ग्रुप का नाम बदल लेंगे। ये चीजें चलती ही रहती हैं। मतलब इन भारत सरकार एक ग्रुप को बंद करती है, वो सिर्फ और सिर्फ नाम को बैन करते हैं, दूसरा नाम जो है वो ये फिर से लेके आते हैं, वही लोग हो जाते हैं। तो प्रॉक्सी ग्रुपिंग भी देखी जा रही है यहाँ पर।
इसके अलावा राजनेताओं का यानी पॉलिटिशियन का कहीं ना कहीं ये जो विद्रोही हैं इनके साथ गठजोड़ पाया जा रहा है। जो राजनेता हैं, जो विद्रोही हैं, इनका ये जो हैं अपने लिए यूज़ करते ही करते हैं। इनका कुछ संगठन अपराधी गैंगस्टर के रूप में काम कर रहे हैं, जानबूझकर वसूली करते हैं, किडनैपिंग करते हैं, हत्याएं करते हैं। बहरहाल उपद्रवी ये जो है वो insurgency की अशांति का फ़ायदा उठाते हैं और अपने आप को विद्रोही बताकर भारत सरकार से धन लेते हैं। भाई धन कैसे मिलता है? भारत सरकार वास्तव में बहुत ज़्यादा रुपया देती है इन ग्रुप्स को कि आप वापस आ जाइए, हम आपको यहाँ पर रहने की सुविधा देंगे, आपकी आपके खिलाफ जितने भी जो केस हैं वो ख़त्म कर दिए जाएंगे। और भारत सरकार करती भी है ये सारी चीज़ें, यहाँ पर वापस इनको लोगों को लाया जाता है, पैसा दिया जाता है, तो कितनी सारी चीज़ें हो रही हैं। तो ये जो लोग हैं, जैसे मैंने कहा ना कि नाम बदल कर किसी दूसरे का नाम ले लिया, तो वो सारा का सारा काम जो है वो पैसे से ही हो रहा है कि भैया हम पैसे चाहिए, अब हम दूसरे ग्रुप से दूसरे नाम से आ गए हैं, तो ये सारा का सारा पैसे के लिए भी कई कर रहे होते हैं। इसके अलावा जो है राजनीतिक दल क्या करते हैं, विवाद जो भी कंट्रोवर्शियल इशू होती हैं उनको उठाते हैं, वोट बैंकिंग उनके लिए वोट बैंकिंग का साधन बना हुआ है, जिसके कारण वो कुछ इशुओं को राजनीतिकरण कर देते हैं जिनका नहीं करना चाहिए था। भाई देश की अखंडता सबसे ऊपर है ना, लेकिन कुछ लोग जो हैं वो वोट बैंकिंग के नाम पर देश की अखंडता को भी ध्यान में नहीं रखते हैं। फिर साथ ही साथ आते हैं सीमावर्ती राज्य। देखिए जो भी मणिपुर के साथ जो भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो लग रही है, अभी देखिए ये इसमें कोई डाउट नहीं है, पाकिस्तान का आईएसआई या फिर चीन या फिर म्यांमार, ये जो देश हैं वो फुल ऑन सपोर्ट करते हैं। जो ईस्टर्न जो हमारी जो स्टेट है यहाँ पर insurgency ग्रुप है, इनको फुल ऑन सपोर्ट किया जाता है, फाइनेंशियली सपोर्ट किया जाता है, हथियारों के रूप में इनको सपोर्ट किया जाता है। आप सोच कर देखिए इनके पास हथियार आ कहाँ से रहे हैं भाई। एक जो पाकिस्तान है या फिर कहीं म्यांमार है या फिर कहीं ऊपर की तरफ चीन है, ये कहीं ना कहीं यहाँ पर हथियार प्रोवाइड करवा रहे हैं, प्रशिक्षण या फिर इनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करा रहे हैं, तो सारी चीज़ें प्रोवाइड करा रहे हैं। एक सिर्फ और सिर्फ भूटान आप कह सकते हैं जिसने भारत की हमेशा मदद की है इन ग्रुप्स को ख़त्म करने के लिए, और उसने यहाँ पर काफ़ी सारे ग्रुप्स ख़त्म भी किए हैं। सिर्फ और सिर्फ भूटान निकलता है यहाँ पर, और बाकी जितने भी देश हैं ना, ये चीन हो गया, ये म्यांमार हो गया, इवन ये पाकिस्तान हो गया, ये इसके आईएसआई यहाँ पर जो है ऑब्वियसली यहाँ पर ट्रेनिंग प्रोवाइड करवा रही है यहाँ पर। क्लियर। अब आगे की राह क्या होनी चाहिए? देखिए अब ये जितने भी insurgency ग्रुप हैं इनको ख़त्म या फिर कहें कि इनसे बातचीत करके इनको ख़त्म किया जाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। आप टूरिज्म इससे प्रभावित हो रहा है, शिक्षा इससे प्रभावित हो रही है, मेन स्ट्रीम से ये लोग जुड़ नहीं पा रहे हैं। तो कहा जा रहा है कि आप एक करिए, गुड गवर्नेंस लेकर आइए, एक आप ट्रांसपेरेंसी रखिए सरकार के अंदर, तेज मतलब फास्ट ट्रैक आप, आपको स्थापित करने होंगे। जितने भी insurgency ग्रुप हैं, ये जो लोग हैं, इनके खिलाफ जितने मुकदमे हैं फास्ट ट्रैक में लेके जाइए, इनको जल्दी से जल्दी निपटाने की कोशिश करिए। अस्पताल हो गए, स्कूल हो गए, पुलिस थाने हो गए, ये जो सुविधाएं हैं कम से कम इन चीज़ों को तो प्रोवाइड करवाइए यहाँ पर, और एक ट्रांसपेरेंसी रखिए।
साथ ही साथ यहाँ पर जितनी आप कह रहे हो कि घाटी होगी, पहाड़ी क्षेत्र हो गए, इन दोनों को सही ढंग से आपको लेकर चलना होगा विकास की तरफ। धन का जो है वो सही ढंग से यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किया जाना चाहिए। एक ईमानदारी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है यहाँ पर, ऑनेस्टी चाहिए यहाँ पर। सरकार जो है वो यहाँ पर अर्ध सरकारी के साथ या फिर निजी यानी प्राइवेट के साथ यहाँ पर सबके साथ मिलकर यहाँ पर आर्थिक विकास किया जाना चाहिए। एक तो ये चीज़ हो गई। साथ ही साथ सीमा पर प्रबंधन, यानी जो आप आतंकवाद को रोकना है तो म्यांमार हो गया, चाहे वो चीन हो गया, यहाँ पर कहीं ना कहीं इनसे सही ढंग से निपटने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है भारत को। या फिर सबसे पहले भारत म्यांमार अंतर्राष्ट्रीय सीमा को उचित प्रबंधन की आवश्यकता तो है ही है ही। लोगों के साथ जुड़ाव की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब आप देखते हैं ना कि कहीं ना कहीं यहाँ पर एक मैंने जो देखा है एक एलियनेशन, मतलब कि एक दूसरे देश की एक ऐसी भावना मैंने लोगों के अंदर देखी है, अलग से ट्रीट करते हुए देखा है अपने ईस्टर्न भाइयों के साथ। मैंने जितना मैंने अपने फील किया है, तो ऐसा नहीं करना चाहिए कि वो हमारे ही देश के हिस्से लोग हैं। ये बात कहने की भी नहीं आनी चाहिए कि उनके साथ भेदभाव मत करो। अरे ये चीज़ हमें खुद समझनी चाहिए, वो हमारे ही देश का हिस्सा है। वो लोग जो हैं वो जो प्रजा जो जनजाति हैं वो इतनी ज़्यादा डाइवर्स इतनी है कि हमें सबका इज्जत, सबको रिस्पेक्ट जो है वो करनी ही चाहिए। यही तो हमारे देश की पहचान है। तो यहाँ पर कहने की बात भी नहीं आनी चाहिए, तो चीज़ों को हमें समझना होगा। यहाँ पर साथ साथ कहा जा रहा है कि लोगों के साथ जुड़ाव बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय एकता को प्रोत्साहित करने के लिए मणिपुर में जो विरोध विविध समुदाय हो गए यहाँ पर, उनको समग्र भारत के साथ परस्पर जुड़ाव की ओर अधिक प्रभावी बनाया जाना चाहिए। कैसे करेंगे? आप एनजीओ की हेल्प ले सकते हैं, महिला संघों की हेल्प ले सकते हैं। यहाँ पर स्पोर्ट्स करवाइए, सांस्कृतिक कार्यक्रम कराइए, जिससे क्या है टूरिज्म यहाँ पर प्रमोट किया जाएगा यहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें करवानी जरूरी होंगी। यहाँ पर लगेगा लोगों को आपके साथ कोई अलग भेदभाव नहीं किया जा रहा है, आप भारत के हिस्से हैं, तो ये सब चीज़ें करवाने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। तो उम्मीद करता हूं कि आज का ये लेक्चर आप लोगों को समझ में आया होगा कि भाई क्या-क्या ज़रूरत है, मणिपुर में क्यों विरोध हो रहा है, या फिर जितने भी जो अपने ईस्टर्न स्टेट है यहाँ पर विरोध क्यों हो रहा है। तो कहीं ना कहीं ये जो वीडियो है आपकी नॉलेज को इन्हेंस करेगी, तो इन्हेंस करेगी, थोड़ी बहुत भी इन्हेंस करती है, बढ़ाती है, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो ये चीज़ क्या होती है कि भैया हमारे मोटिवेशन को भी बढ़ाती है कि आपके लिए अच्छे से अच्छी वीडियो लेकर आएँ। साथ साथ जो पीडीएफ है, देखिए मैं लिखने की आपको कोई भी कष्ट नहीं दूंगा, पीडीएफ जो आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट कहेंगे कि प्रोवाइड करवाई जा रही है। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। आ, सारी की सारी वीडियोस की जितने भी इंपॉर्टेंट इशू होते हैं वहाँ पर पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करवाई जा रही है। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video. मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में।